तो बात करते हैं आज की सरप्राइज़ की, जो कि shahrukh khan ने दिया है मूवी की रिलीज़ को लेकर। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल The National TV में। shahrukh khan की jawan थिएटर्स में लग चुकी है। बिलाश ये उनके करियर की सबसे मसालेदार फिल्म है। इसमें आपको तकरीबन हर वो एलिमेंट मिलेगा जो किसी मेन स्ट्रीम एंटरटेनमेंट फिल्म में होना चाहिए। है ना एकदम झक्कास, एक के पैसे में दो दो shahrukh khan मिल रहे हैं, और क्या चाहिए भाई साहब, इससे ज़्यादा पब्लिक को रियली और क्या चाहिए। बेहतर फिल्म jawan को देखते हुए कई मौक़ों पर ऐसा लगता है कि जो shahrukh khan चीज़ों में अपने असल जीवन में नहीं कर पाते वो उनको फिल्म के थ्रू करने को मिल जाता है। मसलन देश के सामाजिक राजनीतिक मसलों पर खुलकर अपनी बात रखना। देखिए, jawan ने कभी हमसे एकदम अलहदा फिल्म होने का वादा नहीं किया था, वो है भी नहीं। और ये फिल्म सिर्फ और सिर्फ टिकट खिड़की पर पैसे कमाने के मकसद में बनाई गई है और फिल्म खूब सारे पैसे भी कमाएगी, क्योंकि shahrukh khan साहब जो है, shahrukh khan साहब की जितनी क्रांतिकारी सिनेमा करना था उन्होंने 2014 से लेकर 2019 तक कर लिया है। अब वो वही करेंगे जो पब्लिक देखना चाहती है, जो कि सही भी है। आखिर मेन ऑडियंस तो पब्लिक ही होती है। पब्लिक है भाई, पब्लिक है, पब्लिक है जो सब जानती है। सबको पता है कि jawan में shahrukh khan का डबल रोल है। इस फिल्म से मेरा हासिल विक्रम राठौड़ का पिता वाला किरदार है, जिसकी बैक स्टोरी चक दे इंडिया वाले कबीर खान की तरह है, मगर थोड़ा मस्कुलिन, सिनेमैटिक और स्वैगर से भरपूर। फिल्म के आखिर में एक सीन है जहां आज़ाद और विक्रम विलन से लड़ रहे होते हैं। काली उनके ऊपर शॉटगन से गोली दाग रहा होता है। ये दोनों लोग एक शील्ड के पीछे छुपे हुए हैं। पहली गोली लगते ही विक्रम और आज़ाद दोनों थोड़ा पीछे की ओर सरकते हैं। पर्सनली ये फिल्म का इकलौता सीन है जिसे मैं दोबारा या रिवाइंड करके देखना चाहूँगी। jawan खालिस मसाला सिनेमा है जिसको साउथ स्टाइल में ट्रीट किया गया है। कथानक से लेकर मैसेज तक सब कुछ कैरेक्टर्स के look Guardians of the Galaxy के कैरेक्टर्स की तर्ज पर बनाए गए हैं। फिल्म का एक सीन देखकर तो ज़ीरो डार्क थर्टी की याद आ जाती है। फिल्म की सब प्लॉट्स में कई सामाजिक मसलों को छूने की कोशिश की गई है, जैसा कि हर साउथ की फिल्म में होता है, मगर वो जेन्युइन एफर्ट्स नहीं लगाता।
इन्हें दर्शकों को ब्लैकमेल करने के लिए सिनेमैटिक टूल्स की तरह इस्तेमाल किया जाता है। इस फिल्म की सबसे ज़्यादा खलने वाली चीज़ मुझे यही लगी थी। jawan उन चीज़ों को पकड़ती है जिसे लेकर सोसाइटी बहुत टची है। किसानों की आत्महत्या, बच्चों की जान का खतरा, प्रेग्नेंट महिलाएं, अल्पसंख्यक लोग, भ्रष्टाचार, चुनावों की रिगिंग, इनमें से हर चीज़ आपको परेशान करती है, क्योंकि वाकई वो ज़रूरी मसले हैं जिन पर बात होनी ही चाहिए। फ़र्क बस ये है कि उन मसालों पर किस नीयत से बात की जा रही है। क्या वाकई फिल्म या इसे बनाने वाले इन सामाजिक मसलों को लेकर फिक्रमंद है या फिर बस अपने व्यूअर्स चाहते हैं। jawan को महिला केंद्रित फिल्म कहकर प्रमोट किया जा रहा था। कहने को तो ये दंगल भी महिलाएं प्रधान थी, मगर थी क्या? jawan में आपको छः महिला किरदार नज़र आते हैं। उन सब की कहानी फिल्म के लिए अलग अलग सब प्लॉट्स तैयार करती है। पूरी कहानी में सिर्फ उनका इतना ही रोल है कि सान्या मल्होत्रा से लेकर प्रिया मणि अपनी फिल्म सीरीज़ में नायिकाओं के रोल करती हैं। यहाँ उन्हें एक फुल लेंथ डायलॉग तक बोलने को नहीं मिलता। नयनतारा इकलौती एक्ट्रेस है जिन्हें फिल्म फुटेज देती है, वो भी इसलिए क्योंकि वो फिल्म की हीरोइन है भाई, हीरोइन। Vijay Sethupathi एकदम टिपिकल विलन बने हैं जो पहले राउंड में हीरो को हरा देते हैं, दूसरे राउंड में हीरो विलन से बदला लेने आता है। Vijay Sethupathi के काली के किरदार को थोड़ा और उभर कर आने देने जाना चाहिए तो शायद फिल्म और रोचक बन सकती थी। हालांकि उनका एक सीन है जब वो अपने गुर्गों से कहते हैं कि आज़ाद और विक्रम को ख़त्म करो वरना ये लोग गाना गाने लगेंगे, उन्हें सुनना पड़ेगा। फिल्म में दो सुपरस्टार के कैमियो हैं जो हद से ज़्यादा निराशाजनक हैं। फिल्म का ऐड देखकर तो मुझे एक बार तो लगा आइला अब्बास मुस्तन की रेस। ये फिल्म जितनी shahrukh khan की है उतनी ही एटली की भी है। एटली को एलिवेशन वाले सीन्स का मास्टर माना जाता है, वो यहाँ भी करते हैं। फिल्म का बैकग्राउंड म्यूज़िक तगड़ा है भाई, काफ़ी तगड़ा है, खासकर jawan थीम, मगर चलिया के अलावा कोई भी गाना याद नहीं रहता। कुल जमा बात यह है कि तमाम खामियों के बावजूद आप ये नहीं कह सकते कि jawan आपको वो नहीं देती जिसका वादा फिल्म ने किया था। क्या भाई, एंटरटेनमेंट और क्या। shahrukh khan पठान के बाद jawan के तौर पर एक अच्छा फॉलोअप डिलीवर करना चाहते थे, वो उन्होंने कर दिया है, क्योंकि ये फिल्म झोंक कर पैसा कमाने वाली है। jawan को देखकर मुझे आजकल सोशल मीडिया पर चलने वाले मीम रूपी कथन याद आते हैं। I have won but at what cost, I have won but at what cost.
अगर आपको ये पसंद आए तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करना और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपके क्या रिव्यू है इस मूवी को लेकर के।